दोस्तों आपके चेहरा पे काफी डार्क सरकल पिवमेंटेशन हो गया और आपका चेहरा देखने में अच्छा नहीं लग रहा है और आपका चेहरा गोरा भी नहीं हो पा रहा है उसके लिए आप बहुत सारा क्रीम का यूज करते हैं लेकिन फिर भी आपका चेहरे के पिमपल रिए नुस्खे को आपका बे खुब सुरॉत अब में गोरा ओ जाएगा तो आपको इस नुस्खे को हपते में कम से कम दो سे तीन बार यूज़ करना है तो अब कैसे यूज़ करेंगे और कैसे बनाना है नुस्खा तो आए आज आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा तो शुरू से लाश्ट तक इस वीडियो को देखते रहिए वीडियो को थोड़ा सा भी ले लेना है किसी भी दुकान से ठीक है आपको यह लेना है एक रुप्या में ठीक है आपको मिल जाएगा तो चलिए एक हम यह ले ले लेते हैं ठीक है कि इसको हम कि यह पूरे इसमें डाल देना ठीक है ये मैंने पूरे ही डाल दिये है ठीक है उसके बाद आपको क्या करना है ये एक निम्बू है इस निम्बू को आधा काट लेना है ठीक है तो मैं काट लेता हूँ इसको आधा इसको हम आधा काट ले और इसको क्या करेंगे इसमें निचोर देंगे पूरे ठीक है निम्बू क्या करता है आपके चेहरे के उपर जो पिंपल्स होता है उसको बेदाग कर देता है और आपके इसकी को काफी ज़ादे किलीन एवं खुबशत बनाने में बहुत जादे मरदगार होता है आपके इसकी के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है निम्बू इसलिए मैंने इसमें आधा निम्बू डाल दिये है ठीक है उसके बाद आपको क्या करना है किसी भी दुकाम से आप तुपको कोजिए मुफा लेना है लेख सकते हैं। ये बहना कोजिट आपको लेना है धिक ये बाप ले आपको लेना है एक चमस के आसपle तो इतना भी ले सकते हैं तो इसको क्या करेंगे इसमें मिला करके इसको तीनों को मिक्स करेंगे और अच्छे से इसको एड़ कर देंगे कि आपको क्या करना अच्छे से इसको एड़ करना ठीक है मैं देखिए इसको अच्छे से एड़ कर दिये हैं अच्छे से मिक्स कर दिये हैं अब देख सकते हैं यह नुश्का बनके तयार हो चुका है आपको इसको यूज करना है तो आपको क्या करना है नहाने से पहले आपको क्या करना आपको पूरे सरीर को यदि खुम्सुरत गोरा बनाना है तो इस तरह की कि नुश्खे बनाना है और आपको पूरे सरीर पे लगाना है असनान करने से पहले लेकिन यदि आप अपने सिर्फ चेहरा को सिर्फ आपको अपने फेस को गोरा करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना है आपको अपने फेस पे लगाना है इस तरह से इस तरह से सब्भूलकन होंगे सारे रिमूब हो₂जाएंगे और आपका चेहरा बेंदाग बहूत जल् प्रेशन मिलती है और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा यदि पहली बार आएं तो इंस्टाग्राम को फोलो करना भी मत भूलिएगा क्योंकि इंस्टाग्राम पर नई-ई-प्रिम के बारे में नई-ई-ब्डेस्ट देते रहते हैं तो प्रिंट अब मिलते हैं नई-टोपिस के साथ लगले बाई-बाई जया हिंद जया भरत